हेलो सब्सक्राइब आप लोग का स्वागत है और आज की रेक्नूर शुरू करते हैं उससे बला आप लोग को रिमाइंड करते हैं कि कल मेरी क्वेशन आंसर सीरीज आने वाली है तो आप लोग तयार है ना बहुत ही अच्छे अच्छे सवाल पिक किया हो तो कल वेसे काफी मज़ा आएगा और एक स्मार्टफोन आया मेरे पास तो वह मैं मंडे की दिन अन्बॉक्सिंग करके साथ में गीववे भी कर दूँगा तो 2008 के अगर मैं बात करता हूँ तो दोस्तो हमें पता था कि 2019 में इस साल हमें फोल्डेबल स्मार्टफोन मिलेंगे फिर एक्चलिए वो रियालिटी में बदल गया और हमें सैमसंग के वावे के काफी सारे कंपनिस की फोल्डेबल स्मार्टफोन देखने को मिल गए अब फोल्डेबल स्मार्टफोन लाने की प्लानिंग कर रहे हैं यहां फोल्डेबल अलग होते Hey hope जैसे रोलेबल टीवी जो आया था आ इस तरीकी के अगर फोन हमारे हाथ में आते हैं रोलेबल तो कुछ अलगी लगेगा आएगा तो आएगा जब आएगा आएगा आपको ज़रू से इसके बारे बता देंगे तो यहां पर उन्होंने ऐसा बताया कि 2022 तक हर चार में से तीन स्मार्टफोन ऐसे होने वाले जिनमें आपको डेडिकेड़ एई का सपोर्ट मिलेगा मैं डेडिकेड़ एई सपोर्ट की बात कर रहा हूँ जो चिप के अंदर आपको मिलेगा जो बहुत ही अच्छी बात है साथ में उन्होंने ये भी बताया कि 2018 तक एक सो नवे मिलियन ऐसे स्मार्टफोन अभी है जिनमें आपको AI का सपोर्ट मिलता है और यह बढ़कर 1250 मिलियन हो जाएगा 2022 तक जो बहुत ही बड़ी बात है तो इससे यह पता चलता कि आने वह समय के दिर आपको जो स्मार्टफ 5G इंडिया में कभी आएगा कभी आएगा तो यहाँ पे रिसेंटली जो वो VP और President of Qualcomm राजन वगडिया ने हमें ये बता दिया कि आप लोगों को इंडिया के अंदर Q3 2019 जाने कि end से थोड़ा सा पहले ही आपको यहाँ पे जो वो इंडिया में 5G स्मार्टफोन देखने को मिलेगे जिनमें उनकी Snapdragon 855 वाला प्रोसरों का और Qualcomm X50 और या फिर X55 वाला आपको modern जो वो देखने को मिल सकते हैं मतलब इंडिया के अंदर दोस्तो हमें इस साल की end से ही 5G स्मार्टफोन से देखने को मिलेंगे Qualcomm की तरफ से ऐसा यहाँ पे उन्होंने confirmed किया है और शायद 2020 से उन्होंने ऐसा पता है कि इंडिया में मास प्रडक्शन होगा 5G फोन का तो 2020 से तो 5G एक दब आम हो जाएगा तो ऐसा यहाँ पर उन्होंने यह बात confirmed करी है जो Qualcomm की official खबर आ रही है अगर ऐसा होता है तो 2019 से दोस्तों हमें 5G स्मार्टफोन इंडिया में मिलेंगे जि Google के Pixel की phones में और OnePlus 16 भी successfully boot कर दिया लेकिन blue screen of death पर आके अटक गया था लेकिन आप तो भाई उन्होंने successfully boot कर दिया उसके अंदर Google Chrome modern comeback to game भी चला कि बता दिया और जो paint होता है उसमें उन्होंने hello लिक्के भी बता दें कि यह भी चल रहा है मतलब touchscreen भी काम कर रहे है और full version Windows 10 लेकिन अगर mobile के अंदर ही Android और iOS के लाव अगर आपको ऐसा मिल जाता है जो इस developer ने हमें प्रूफ करके बता है तो भाई pocket के अंदर ही full version Windows 10 लेकि गूमो तो टेंशन ही खतब हो गया है अब यह कितना जल्दी इसको available करते हैं दूसरे लोगों के लिए यह तो नहीं पता ले अब टिक टोक ने यहां पर ऐसा पता है कि इंडिया के अंदर Q1 2019 के अंदर उन्होंने यहां पर जो 88.6 million नए यूजर को एड़ करें मतलब 90 million users 1 million 10 लाग 10 million 1 करोड बूल जो इतने सारे लोग और मतलब इस पागठाने में entry किये जो टिक टोक ने हमसे शेर किया और ग्लोबल जो वो Geekbench पर लिष्ट होकर आ चुका है जी हां और इसकी काफे सारे स्पेक्स यहां पर जो निकल कर आ चुकी है अब दोस्तों मेरे पास तो फोन है मैंने सब कुछ रीट कर लिया हो लेकिन इन में से कुछ चीज़े सही भी है कुछ चीज़े गलत भी है लेकिन जो इस पारे में बताता हो यहां पर स्नाइब रेकिन का साथ सो दसवाला प्रोसेर दिखा रहा है आपको एंडॉड ने पाई देखने को मिलता है साथ में 6GB की रैम भी आप बताया जाए जाए आप मुझे कमेंट करके बताइए देखके तो कुछ चीज सही भी लग रही है कु पो का चो रेनो है अभी रिसेंटल यहां पर चाइना के अंदर लॉच फुह था अपनी पता लेकिन ओपो का रेनो लाइट वर्जिन भी हमें इंडिया में देखने को मिले गा जो वियुए रिसेंटी चाइना की 30 सचिट फैड्युकिशन पर देखा सकता है तीनों स्मार्टफोन एक साथ आ जाए हो सकता है एक या दो आ लेकिन हमारे पास आएगा मुझे पता भी चल गया है और बहुत ही जल्दी आएगा तुम आपको उसके बारे में पता दूगा देखते हैं कि कितना जल्दी आता है वैसे हाँ ओपन अपने आर सीरिस को भ आखरी फोन था वो सिर्फ अभी रेनो की और फाइंड सीरिस पर ही काम करेंगे ऐसा उन्हें अफिशली कंफिर्म्ट किया है तो अब दूस्तों शाओमी की तरफ से काफी बड़ी ख़बर आ रही है और यहाँ पर अगर आपको नहीं पता है तो पहले यहाँ पर शाओमी न उन्हों ने उसको हाइट करके वाइट किलर में बता है मतलब नया Mi Mix 4 आपको देखने को मिलेगा लेकिन अब यहाँ पर एक नई लिक निकल कर आ रही है और ऐसा बताया जारा है कि जो Mi Mix 4 आएगा दोस्तों यह आपको एक फोल्डेबल स्मार्टफोन देखने को मिलेगा जि Mi Mix 4 यह नहीं हो सकता है बस जो लीक आई हो वो कुछ अलगी फोन होगा जिसको शायद से गड़बरी से Mi Mix 4 बताया जा रहा है यह मुझे इसा लगता है वैसे आप भी मुझे कमेंट करके बता सकते है लेकिन हाँ फोल्डेबल स्मार्टफोन होगा और 60 मेगा पिसल के कैमरा यह भी सकता है लेकिन आएगा जरूस आपको उसके बारे में भी बता दूँगा कि आपको बता है कि चाइना के इंदर जैसे कि Facebook, Google, Twitter वगरा बैंड कर दीगी और उनकी अल्टिनेटिव भी निकल चुके लेकिन यहां पर अगर आपको नहीं पता है तो Twitter का जो अल्टिनेटिव चायना के इंदर आपको मिलता है वो